अब मैं गुजारिश करने जा रहा हूँ हिंदुस्तान की एक ऐसी शायरा से जिनोंने निसाई लहजे की तरजमानी में अपने इसासात को तो अपनी घजल अपनी शायरी का हिस्सा बनाया ही है साथ ही साथ वो एक तालीमी एदारे से गल्स इंटर कॉलिज के प्रिंस्पल के तोर पर अपनी जिम्मेदारिया निभा रही है लखनों में गल्स इंटर कॉलिज की प्रिंस्पल है मौतरमा डाक्टर नुज़त अंजम साहिबा और आज के एहद में आज खवातीन के जजबात तुरे हिसासात को किस अंदाज में पेश किया जा सकता है। सलीके के साथ घजल की जबान में कैसे बयान किया जा सकता है। इसका नमूना देखते हैं। आईए मुलाकात करें मुथरमा डाक्टर नुज़त अंजम साहिबा से जोरदार तालियों से उनका इस्तक्बाल कीजें। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि तश्रीफ लाएं। और अपने कलाम से नवाज़ें। अपनी तनहाई मेरे नाम से आबात करें। कौन होगा जो मुझे उसकी तरह याद करें। उसकी मुठी में बहुत रोज रहा मेरा वजूद मेरे साहिर से कहो अब मुझे आज़ाद करें। मौतरमा डाक्टर नुज़ा तंजम साहिबाद। बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले गवंडी के मुहजब सामेहिन के खिद्मत में मेरा सलाम अर्ज़े असलाम अलेकुम जवाब नहीं आया शुक्रिया अल्ला आप सब को सलामत रखे पहले सलाम करने वाले को दसनेकी का सवाब जादा अगर हम सब आपस में सलाम करना ही सीख लें तो हमें महबत खुद बखुद पैदा हो जाएगी बहुत बहुत शुक्रिया हमारी बहुती खुबसुरत महसिल मुशारे की और इसमें बहुती खुबसुरत शक्सियत के मालिक हमारे अबु आसिम भाई तश्रीफ फर्मा है जलवा फ्रोज है आप सब की खिदमत में सबसे पहले मैं एक गता हाजिर करती हूँ समात कीजिएगा अर्श किया है कि महबत से वतन की हम कहां इंकार करते हैं महबत से वतन की हम कहां इंकार करते हैं वतन के दोस्त हैं इस मुलक से हम प्यार करते हैं हम इंसा हैं न तॉलो हम को मजभब के तराजू में क्या कहना हम इंसा हैं न तॉलो हम को मजभब के तराजू में जो दुश्मन अमन के हैं हम उन्हीं पे वार करते हैं वाँ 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 बहुत बहुत शुक्रिया एक गता और समाथ करें अर्श किया है कि तेरे आने से क्या मिला मुझको तेरे आने से क्या मिला मुझको तेरे जाने के बाद जाना है तोट कर तुछ को दिलने चाहा था तोट कर आज दिलने जाना है वाँ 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 बहुत बहुत शुक्रिया एक शेर समात करें कि दुश्मनी से तो तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला दुश्मनी से तो तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला दुश्मनी से तो तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला दोस्ती कर लो अगर मुझ को मिटाना चाहो वाह वह क्या तरकी होता था बच्पन में खिलोने तूटने का गम बहुत होता था बच्पन में और अब यह है कि दिल गुजरे हैं उनका क्या क्या तासुरात आपके जहन में हैं बहराल ये सब हो तूरदार तालियों सो इस्तक्बाल कीज़े मौतरमा डाक्टर मुज़ा तन्यम साहिबा माइक पर हैं और अपना कलाम पेश कर रही महबतों में अगर अच्छे दिन गुजर जाते तो मैं शायरा होते हैं बहर कैफ एक गजल बिल्कुल ताजा पहली मरतबह आप सब के बीच हाजिर कर रही हूं समान कीजेगा जी जी पढ़िए जुनूने इश्क को उल्जन में डाल देता है जुनूने इश्क को उल्जन में डाल देता है जुनों ने इश्ग को उल्जन में डाल देता है, मेरे सवाल को वो हस के टाल देता है, मेरे सवाल को वो हस के टाल देता है, वो मिल के गहर से गम को उबाल देता है, के मेरी आँखों से दर्या निकाल देता है, के मेरी आँखों से दर्या निकाल देता है। अगले शेर पर खास तवज्जो चाहूंगी। तो इनसा हो के भी मायूस उसकी रहमत से। तो इनसा हो के भी मायूस उसकी रहमत से। जो एक कीड को पत्थर में पाल देता है। मैं इस अदा से हुई कतल उसके हाथों से। मेरे तड़पने की कातिल मिसाल देता है। वो एक फकीर जो कासे को उल्टा रखता है। वो एक फकीर जो कासे को उल्टा रखता है। क्या कहना। अमीर शहर को मुश्किल में डाल देता है। बंधी है उसके ही दामन से मेरी उम्मीदें। डेते हैं जो मेरी दिल को हवा में उचाल देता। वाह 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 जो मेरे दिल को हवा में उच्छाली देता है बहुत बहुत शुक्रिया एक अजल के लिए मुझे हुपम है जे चार शेर समात कर लेजिए इर्शाद बेटा बैठ जाओ कहां भटक रहे हो मेरे साथ वो नवफा करें क्या कहना मेरे साथ वो नवफा करें वो वफा क कोई सिला न दे मेरे साथ वो नवफा करें मेरे साथ वो नवफा करें वो वफा क कोई सिला न दे मुझे खौफ है इसी बात का मुझे खौफ है इसी बात का कहीं रफ तरफ ता भुला न दे मुझे खौफ है इसी बात का मेरी जिन्दगी की वो जोज तो जो क्या पहना मेरे दिल की है वही आर्जूंगाओ वाह वाह मेरी जिन्दगी की वो जूस्त जो मेरे दिल की है वही आर्जु मेरी हर खुशी का सबब है जो कहीं वो ही मुझ को रुला है वाह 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 मेरी हर खुशी का सबब है जो वाह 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 उसे अब तलक ये पता नहीं मेरत जगों का वो नूर है उसे अब तलक ये पता नहीं मेरे रत जगों का वो नूर है मेरे सारे खाब उसी के हैं मेरे सारे खाब उसी के हैं वही आ के मुझ को जगा रहे वाह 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 मेरे सारे खाब उसी के हैं और घजल का का अखरी शयर मेरी राक में तबी होई क्या कहना किसी जो पुझी नहीं मेरी राक में एद बी होई क्या कहना जरा शूख नज रोसे बाज जरा शोख नज रोसे बाज आ मुझे इतनी तेज हवा न दे जरा शोख नज रोसे बाज क्या कहना वह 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 बहुत शुक्रिया और गजल अगले दूसरे दोर में दूसरे दोर का तो मौका बाद ने मिलेगा एक गीत मैं हाजिर कर देती हूँ दो बंसिफ जिसके लिए मुझे एक ही बहुत ही आला शोरा ने हुक्म दिया है जी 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 चलिए पढ़ लीजे अब आपको मैं रोक भी नहीं सकता क्या करूं क्योंकि अरे जब अच्छे च्छे लोग नहीं रोक पाए तो फिर आप क्या रोक पाएंगे मुझे मैं यही चाहता था कि आप इसी इसी होसले से बात करें आप बड़ी बड़ी दभी दभी सी बड़ी उस सर्द लहजे में बात कर नहीं थी तो मुझे लग रहा था कि गो नुज़त अंजम जने मैं जानता वो कहां खो गई है अब आप थोड़ा सा रंग में आ रही है तो चलिए आप दो बंद पलना चाहती है तो मैं कहां रोक पाऊंगा आपको जोरदार तालियों से इस्तक्बाल करके जरसा बताईए कि आप सुन रहे हैं और दो बंद का मतलब दो ही बंद होगा जी हाँ बिलक कि सिर्फ दो शेर समात कर लिजे ने अब देखें अब मुझे इहतिजाज करना पड़ेगा आप तेह कीजिए या तो दो बंद या दो शेर ठीक है मैं दो शेर हाँ दो शेर पढ़ लिए बहुत शुक्रिया जा मैं सा तिरी आखों से अता हो जाए जा मैं सा तिरी आखों से अता हो जाए जा मैं सा तिरी आखों से अता हो जाए होश मौजूद रहे और नशा हो जाए क्या कहना वा इस तरह मेरी तरफ मेरा मसीहा देखे इस तरह मेरी तरफ मेरा मसीहा देखे दर्द दिल ही में रहे और दवा हो जाए दिल ही में रहे और दवा हो जाए थोड़ी दिर के लिए आप खामोशी अक्तियार करने लोग मुझे अच्छे से सुन ले उसके बाद आप खुब वा वा करते रहेगा आपका काम ही आई है सारी रात आप करते रहें अगला शेर समात कीजेगा मुजजा काश दिखा दे ये निगाहे मेरी मुजजा काश दिखा दे ये निगाहे मेरी लफ़ खामोश रहे बात अदा हो जाए लफ़ खामोश रहे बात अदा हो जाए जिन्दगानी को मिले कोई हुनर ऐसा भी बत और दुआ मेरी तरफ से ये शेर आप लोगों की नजर है आप सबकी जिन्दगानी को मिले कोई हुनर ऐसा भी जिन्दगानी को मिले कोई हुनर ऐसा भी सब में मौजूद भी हो और फना हो जाए इस तरह जुर्म के हसास को बेदार करो इस तरह जुर्म के हसास को बेदार करो जिसम आजाद रहे और सजा हो जाए जिसम आजाद रहे और सजा हो जाए और बहुत सी यहां मेरी बेहने यहां पे तश्रीफ फ़र्मा है मैं मक्ता हुँ सब कि नजर करती हूं उसको मैं देखो तो इस तरह से देखो नुजहत नुजहत शर्म आँखों में रहे और खता हो जाए शर्म आँखों में रहे और खता हो जाए बहुत बहुत शुक्रिया खुदा हाफिज